सनिवार को तिलंगान और आंध प्रदेश में इद उल्जुहा यानि बलिदान का तेवार बड़े ही उत्सा के साथ मनाया गया तिलंगाना के हैदराबाद और अन्य सहरों में मुसल्मानों ने इद की प्रातना की और बकरों की बली दी जो पैगंबर इब्राहिम के महान बलिदान की सम्रिती थी तिलंगाना के मुखे मंतरी के चंदर सेखर राओ, आंध प्रदेश के मुखे मंतरी एन चंदर बाबु नाइडू और दोनों राज्यों के राजपाल इसल नरसिम्हन ने इस अवसर पर लोगों को बढ़ाई दी दिन की शुरुआत में मुसल्मानों ने अपने सर्वसेश्ट पर्व में इद की नमाज अता की हजारों लोगों ने तिलंगाना के 30 अन्य जिलो और आंध प्रदेश के सभी 13 जिलो में प्रातना की नमाज से पहले उनके भाशन के दोरान इमाम ने मुसल्मानों को बलिदान की भावना को आत्म साथ करने के लिए प्रोच साहित किया और पैगंबर इबराहीम का अनुसरन किया जिन्होंने अल्ला को प्रसंद करने के लिए अपने बेटे इस्माइल को बलीदान करने की पेसकस की थी सर्वशक्तिमान ने इस्माइल को एक भेड के साथ जगा दी जैसा कि इबराहिम अपने बेटे का बलीदान करने वाले थे इस तहवार को बकरीद या ईद एक कुर्बान के रूप में भी जाना जाता है ये मुसल्मानों का दूसरा प्रमुक तहवार है बलिदान किये हुए जानवरों के मांस को तीन भागों में समान रूप से वित्रित किया जाता है बलिदान करने वाला व्यक्ती अपने परिवार के लिए एक हिस्सा रखता है जबकि अन्य दो हिस्से रिस्तदार और गरीबों के वीच विद्रित किये जाते हैं मुसलिम बहु संख्यक पुराने शहर हैदराबाद की सरकों पर एक जुंड की तरह दिखाई दिये सहर के कई हिस्सों में व्यस्त गतिविधी देखी गई क्योंकि बकरों की बिक्री पूरी रात जारी रही बकरों और भेडों को 5500 रुपे से 8000 रुपे में बेचा गया धार्मिक विद्वानों के एक समूद वारा अपील की वज़ा से मुसल्मानों ने गायों के बजाए बकरों भेड़ और मवेशियों को बलिदान देना पसंद किया तेलंगाना के उपमुखे मंत्री मुहम्मद महमूद अली ने गायों का बलिदान ना कर अपने देशवासियों की भावनाओं का सम्मान करने के लिए मुसल्मानों से अपील की थी उन्होंने बकरा या अन्य पशुओं का बलिदान करने की सला दी चुकि पुलिस ने विविनस्थानों पर मवेशियों के परिवाहन के ट्रकों को जब्त किया था इसलिए अली ने पुलिस महानिर्देशक अनुराग सर्मा को ये सुनिशित करने के लिए कहा था कि गायों के अ पुलाना मोहम्मद रिजवान कुरैसी ने प्रातना खरवाई एतिहासिक मक्का मस्जिद मदन पेट इदगा होकी ग्राउंड महेब टैंक और मिलिटरी गाउन महंदी पटनम और सहर के सैगडों मस्जिदों में प्रातना हुई हैदरबाद में इमामों ने देश और दुनि प्राइक रूप से समेदन सील पुराने सहर हैदरबाद में सक्त सुरक्षा व्यवस्था की गई जो मंगलवार को वार्सिक विसरजन जुलूस के साथ समाप्त होगा